आज मैं आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आया। क्वेश्चन क्या बोला, if x plus y equal to twelve find the minimum value of under root four plus x square plus under root nine plus y square. तो हमें यहाँ पर इसकी मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है कि under root four plus x square plus under root nine plus y square इसकी क्या मिनिमम वैल्यू होगी, और गिवन क्या दिया हुआ है x plus y equal to twelve. तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। हमें गिवन क्या दिया हुआ है, गिवन हमें दिया हुआ है x plus y equal to twelve, ठीक है, ये हमें यहाँ पर गिवन दिया हुआ है, ठीक है। तो उस अब हमें इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है, तो चलिए हम इसको मिनिमम वैल्यू निकालते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, इस पूरे को हम लेट क्या मान लेते हैं, let t equal to under root four plus x square plus under root nine plus y square. इसको हमने क्या मान लिया, टी मान लिया, ठीक है। इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, पेज हम ऊपर करते हैं। अब इसके आगे देखिए हम ये क्या करेंगे, इसको इक्वेशन ऑफ फर्स्ट मानिए, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे देखिए ये स्क्वायर रूट है, यहाँ पर भी स्क्वायर रूट है, तो इसको कैसे हटाएंगे, हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे, squaring both side in equation first. Equation first में स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे, तो पहले इक्वेशन फर्स्ट लिखिए t equal to under root four plus x square plus under root nine plus y square, ठीक है। हमें क्या करना है, स्क्वायरिंग करना है दोनों साइड, तो इस तरीके से आप दोनों साइड स्क्वायरिंग कर लीजिए, ठीक है। अब इसके आगे देखिए क्या होगा, टी का होल स्क्वायर क्या होगा, टी स्क्वायर होगा इक्वल टू, अब यहाँ पे देखिए इस पूरे को आप क्या मान लीजिए, यहाँ पे मैं इसको सर्कल करके बता दूं, इस पूरे को आप ए मानिए और इस पूरे को आप बी मानिए, ठीक है। तो ये बिल्कुल आपका ए प्लस बी के होल स्क्वायर फॉर्मेट में यहाँ पे स्क्वायर भी लगा है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, a square plus two a b plus b square ये होता है। तो हम, मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर आपका ए क्या है, ये पूरा टर्म है, और बी क्या आपका ये है। तो फॉर्मूला में आप देखिए ए स्क्वायर है तो ए हमारा क्या है, under root four plus x square. अब क्योंकि ए पर स्क्वायर लगा है तो यहाँ पर आप होल ब्रैकेट लगा के स्क्वायर लगाइए, प्लस ये क्या है आपका टू ए बी, तो टू इंटू ए हमारा क्या है, ए हमारा है under root four plus x square और हमारा बी क्या है under root nine plus y square plus ये क्या है आपका बी स्क्वायर, तो बी हमारा क्या है, बी हमारा nine plus under root nine plus y square. अब बी पर स्क्वायर लगा है तो यहाँ पर आप स्क्वायर लगाइए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दिया, तो ये आया। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये है आपका टी स्क्वायर इक्वल टू, अब ये देखिए ये है अंडर रूट और ये है स्क्वायर, तो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा फोर प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। प्लस ये क्या है आपका टू है, यहाँ पे टू लिखिए, और ये आपका क्या है अंडर रूट, यहाँ एक क्या, क्या करेंगे यहाँ पर कि आप देख सकते हैं फोर प्लस एक्स स्क्वायर पर भी अंडर रूट लगा है और नाइन प्लस वाई स्क्वायर पर भी अंडर रूट लगा है, तो हम एक सिंगल अंडर रूट लगा के फोर प्लस एक्स स्क्वायर को होल ब्रैकेट और इंटू, और ये क्या है आपका नाइन प्लस वाई स्क्वायर, इनको एक साथ इस तरीके से हम एक ही सिंगल रूट में लिख सकते हैं, ठीक है। प्लस अब देखिए ये क्या है स्क्वायर रूट, स्क्वायर है कैंसिल, तो क्या बच रहा है नाइन प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है, ये बचा। अब देखिए इसका क्या करेंगे, ये हो जाएगा टी स्क्वायर इक्वल टू, ये क्या है आपका फोर और ये है क्या है आपका प्लस नाइन, तो फोर प्लस नाइन थर्टीन हो जाएगा। फिर ये क्या है प्लस एक्स स्क्वायर और ये क्या है आपका प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है, ये हमारे पास, और ये क्या है आपका प्लस टू अंडर रूट, ये क्या है आपका four plus x square whole bracket लगाइए, फिर ब्रैकेट के अंदर क्या लिखिए नाइन प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है, ये आ गया हमारे पास।
अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमको मिनिमम वैल्यू चाहिए ना, तो अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, और हमें गिवन क्या दिया हुआ है, गिवन दिया हुआ है x plus y equal to twelve, given दिया, इसका यूज होगा अभी, ठीक है। तो अब देखिए इसके आगे हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम ये वाला जो टर्म है ना, ये जो रूट है ना, ये रूट, रूट के अंदर वाले की यहाँ पे बात हो रही है। रूट के अंदर क्या है आपका फोर प्लस एक्स स्क्वायर और ब्रैकेट में क्या है नाइन प्लस वाई स्क्वायर। मैं रूट को सही से बना दूँ, रूट हमारा ये है, तो रूट के अंदर क्या लिखा हुआ है आपका फोर प्लस एक्स स्क्वायर और under root nine plus y square, ठीक है। क्या क्या करेंगे कि रूट के अंदर जो ये टर्म था मैंने यहाँ पे लिख दिया इक्वल टू। अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्या फोर है तो फोर को अगर हम स्क्वायर में लिखना चाहे तो टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, फोर का टू, क्योंकि टू स्क्वायर टू का स्क्वायर क्या होता है फोर, फिर ये क्या है प्लस एक्स स्क्वायर, ये इस तरीके से लिख दिया, ब्रैकेट लगा दीजिए। फिर यहाँ पे देखिए वाला ब्रैकेट लगाई, ये क्या है आपका नाइन है, नाइन को हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं क्योंकि थ्री थ्री क्या होता है नाइन, प्लस ये आपका क्या है वाई स्क्वायर, ये हो गया, ठीक है। तो इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे चौची स्क्रॉच इनइक्वालिटी यूज करेंगे। तो बाई चौची स्क्रॉच इनइक्वालिटी ये वाला हम थ्योरम यूज करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये जो टर्म है ना, ये वाला पूरा टर्म, ये बिल्कुल इसी फॉर्मूले इसी थ्योरम में सेट है। देखिए चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी में क्या होता है, A one square plus A two square plus dash dash करके ए एन स्क्वायर, फिर ब्रैकेट में क्या रहता है आपका B one square plus B two square plus dash dash, ये होता है B N square is greater than और इक्वल टू आपका ये होता है A one B one plus A two B two plus dash dash A N B N whole bracket लगा के यहाँ स्क्वायर लगा है, ठीक है। तो ये वाला थ्योरम जो है चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी हम ये यूज करेंगे इसमें, इन दोनों में, इसमें और इसमें। देखिए ये हमारा क्या है, देखिए ये हम, ये हमारा क्या लिखा हुआ, मैं पूरा इसको लिख लूँ, ये, ये वाला टर्म, ये क्या है आपका two square plus x square और ये क्या है आपका three square plus y square, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे एल एच एस साइड में देखिए ये वाला चौचीज स्क्रॉच इनक्वालिटी में ये वाला टर्म आप देखिए, यहाँ पर देखिए एक ब्रैकेट ये है, ये, ये एक ब्रैकेट है, यहाँ पर भी देखिए एक ब्रैकेट ये है, फिर यहाँ पर भी देखिए एक और ब्रैकेट ये है, यहाँ पर भी देखिए आप एक ब्रैकेट ये है, बीच में इंटू का साइन है, यहाँ पर भी इंटू का साइन है, ठीक है। अच्छा यहाँ पर देखिए ये है ए वन का स्क्वायर, यहाँ पर है टू का स्क्वायर प्लस ये है ए टू स्क्वायर, तो यहाँ पर है एक्स स्क्वायर। अब क्योंकि यहाँ पर A one square plus A two square, यहाँ dash dash A N square है, तो यहाँ पर एन एन टर्म है पूरे, तो यहाँ पर हमारे केवल दो ही टर्म है, ठीक है, एक ये है दूसरा ये, ठीक है। अच्छा अब देखिए दूसरे ब्रैकेट में देखिए ये है बी वन स्क्वायर, तो ये इसकी जगह है थ्री स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या है बी टू का स्क्वायर, तो यहाँ पर है वाई स्क्वायर। तो बिल्कुल आपका चौची स्क्वायर इनक्वालिटी में जो आपका एच एस वाला साइड है ना, बिल्कुल इसी में ये सेट है। तो जब आप कंपेयर करेंगे यहाँ पर, तो देखिए कंपेयर करेंगे तो ये जो आपका है ना, ये ए वन स्क्वायर होगा, ये आपका ए टू स्क्वायर होगा, ये आपका होगा बी वन स्क्वायर और ये होगा आपका बी टू स्क्वायर। तो जब आप कंपेयर करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि हमारा यहाँ पर ए वन की वैल्यू क्या आ रही है, ए वन। कंपेयर कीजिए, देखिए ये स्क्वायर और ये स्क्वायर हटा दीजिए तो ए वन की वैल्यू होगी टू, फिर ए टू की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर देखिए, ये ए टू स्क्वायर है, यहाँ पर ए टू की वैल्यू और ये एक्स है तो ए टू की वैल्यू होगी एक्स, ठीक है। अब उसी तरीके से यहाँ पे देखिए बी वन की वैल्यू क्या होगी, ये बी वन स्क्वायर यहाँ पे थ्री स्क्वायर, तो स्क्वायर स्क्वायर भूल जाइए, बी वन की बी वन की वैल्यू क्या होगी थ्री। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर ये क्या है, बी टू स्क्वायर, यहाँ पे वाई स्क्वायर है, तो स्क्वायर स्क्वायर छोड़ दीजिए तो बी टू की वैल्यू क्या आएगी, वाई आएगी। तो हमें यहाँ पर ए वन ए टू और बी वन बी टू ये सब की वैल्यू मिल गई है। तो अब हम चार्जेस क्रॉस इनक्वालिटी का जो थ्योरम है ये वाला इसमें हम सेट करते हैं, ठीक है। तो देखिए कैसे सेट करेंगे, यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए ये क्या है, ब्रैकेट लगाइए, ये है ए वन स्क्वायर, तो ए हमारा क्या है टू का स्क्वायर प्लस ये क्या है A two square, A two हमारा क्या है एक्स है, तो ए टू स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे हमारा दो ही टर्म है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दूसरा ब्रैकेट लगाइए, अभी क्या है बी वन स्क्वायर, तो बी हमारा क्या है थ्री, तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा plus Y B two square, तो ये देखिए बी टू स्क्वायर है, बी टू की जगह क्या है हमारा वाई टू, तो यहाँ पर स्क्वायर लगा वाई टू स्क्वायर। अब ये देखिए ग्रेटर देन और इक्वल टू, तो ग्रेटर देन और इक्वल टू, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या है ये वाला ब्रैकेट लगाइए, फिर ये ए वन बी वन, तो ए वन हमारा क्या है टू और बी वन हमारा क्या है थ्री, तो टू इंटू थ्री प्लस ये क्या है आपका ए टू बी टू, तो ए टू क्या है हमारा एक्स और बी टू क्या है वाई, तो ये हो जाएगा एक्स वाई। फिर ये ब्रैकेट लगाई होल ब्रैकेट और ये स्क्वायर लगा दीजिए, ठीक है। ये हो गया हमारा यहाँ पर, हमको यहाँ से जो हमारा क्वेश्चन था ना यहाँ पर उसमें हम ये हमारा ये वाला जो है ये यही था, इसी में हमको यहाँ पर चौची स्क्वायर इनक्वालिटी यूज करना है। तो आप ये देख सकते हैं ये बिल्कुल चौची स्क्वायर इनक्वालिटी के एल एच एस से एल एच एस की तरह एकदम सेट है, इसलिए हम हमने यहाँ पर ये थ्योरम यहाँ पर लगाई, ये इनक्वालिटी हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर क्या होगा, ये हमने रख दिया, अच्छा टू का स्क्वायर ये तो हम जानते हैं कि फोर ही होगा, ये फोर है, हम ओरिजिनल जो था वही अब लिख दे रहे हैं, ठीक है। थ्री का स्क्वायर ये क्या होगा नाइन होगा, plus y square greater than और इक्वल टू, अब देखिए ये क्या हो जाएगा टू थ्री जा क्या हो जाएगा आपका सिक्स प्लस और ये क्या है एक्स वाई का होल स्क्वायर, ठीक है। तो हमने चौची स्क्वायर इनक्वालिटी लगाए तो हमारे पास ये आया, ठीक है। अच्छा हम कहाँ पर थे, हम ऊपर चलते हैं, हम देखते हैं ऊपर हम कहाँ पर थे, ये देखिए हम कहाँ पर रुके थे, यहाँ पर, ये देखिए हम हम यहाँ पर थे। फिर हमने इसमें चार्जेस स्क्वायर इनक्वालिटी लगाया। तो अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले मैं ये पूरा लाइन जो है कौन सा ये वाली लाइन मैं पूरा यहाँ नीचे लिखती हूँ, ठीक है ना। तो अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो टर्म है ना ब्रैकेट के ये अंडर रूट के अंदर जो क्या है ब्रैकेट के अंदर फोर प्लस एक्स स्क्वायर और फिर ब्रैकेट के अंदर क्या है आपका नाइन प्लस वाई स्क्वायर। मैं इसको थोड़ा सा सही से बना दूं, ये वाला अंडर रूट, ठीक है। ये तो इस अंडर रूट के अंदर ये वाला जो टर्म है ना सेम यहाँ पर भी है, और ये किसके बराबर है, ये है ग्रेटर देन और equal to six plus x y का होल स्क्वायर। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी जगह इसके जगह हम क्या रखेंगे, ये वैल्यू रखेंगे, ठीक है। तो देखिए जब हम ये वैल्यू रखेंगे तो अब यहाँ पर ये इक्वल टू ना लग करके ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर ग्रेटर देन और इक्वल टू यहाँ पर लगेगा। देखिए टी स्क्वायर जैसे ही इसकी वैल्यू हम ये रखेंगे यहाँ पर ग्रेटर देन और इक्वल टू का साइन लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है ग्रेटर देन और इक्वल टू, तो और ये क्या है thirteen plus x square plus y square plus two. अब ये अंडर रूट तो हम पहले से ही लगा हुआ है, ठीक है। तो अब इसकी जगह क्या रखेंगे हम, सिक्स प्लस एक्स वाई का whole square, six plus x y का होल स्क्वायर, ठीक है। ये हमने यहाँ पर लगा दिया, पेज हम ऊपर करते हैं। अब इसके आगे देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टी स्क्वायर ग्रेटर देन और equal to thirteen plus X square plus y square plus two. अब यहाँ पर ये क्या होगा आपका, ये स्क्वायर रूट है, ये स्क्वायर कैंसिल, तो क्या बच रहा है केवल सिक्स प्लस एक्स वाई यही बचेगा, रूट हट जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा टी स्क्वायर ग्रेटर देन और इक्वल टू ये हो जाएगा thirteen plus x square plus y square plus two, और इंटू कीजिए तो टू सिक्स क्या हो जाएगा ट्वेल्व प्लस टू को इससे इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स वाई, ठीक है। तो ये हो जाएगा टी स्क्वायर ग्रेटर देन और इक्वल टू ये थर्टीन और ये ट्वेल्व क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस, और ये क्या लिखा हुआ है x square plus y square plus ये क्या है टू एक्स वाई ये है, ठीक है। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, पेज ऊपर करते हैं तो ये हो जाएगा टी स्क्वायर ग्रेटर देन और इक्वल टू ट्वेंटी फाइव प्लस, अब देखिए ये जो है आपका एक फॉर्मूला बनना है, ये क्या है x square plus y square plus two x y ना, तो ये आपका फॉर्मूला बनना है एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर का फॉर्मूला है। आप जब इसको ओपन करेंगे तो आपका यही चीज आएगा, ठीक है। अब इसके आगे देखिए क्या करेंगे, अब यहाँ पर दो साइन है ग्रेटर देन और इक्वल टू, तो इसमें से केवल एक ही साइन होगा। तो यहाँ पर जो हमारा टी स्क्वायर होगा, यहाँ पर हमारा कौन सा साइन लगेगा, ये इक्वालिटी का, ये वाला क्या इक्वालिटी का साइन है, तो इक्वल टू ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस, और हमको पता है कि एक्स प्लस वाई की वैल्यू ऑलरेडी क्वेश्चन में कितनी दी हुई, ट्वेल्व दी हुई, तो यहाँ पर आप ट्वेल्व रखिए तो ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा इक्वल टू ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होता है वन फोर्टी फोर, ठीक है। तो इसको आप जोड़ेंगे तो वन सिक्सटी नाइन आएगा। तो हमारे पास टी स्क्वायर कितना आया वन सिक्सटी नाइन आया। तो टी की वैल्यू क्या होगी अंडर रूट, ये स्क्वायर इधर जाएगा तो इस पर अंडर रूट लग जाएगा विथ प्लस माइनस साइन, तो टी की वैल्यू क्या आएगी प्लस माइनस, ये वन सिक्सटी नाइन जो होता है ये तो थर्टीन इंटू थर्टीन की थर्टीन के बराबर होता है। तो यहाँ से देखिए प्लस माइनस यहाँ पे पेयर बनना है तो यहाँ से थर्टीन बाहर आ जाएगा और रूट हट जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास टी की वैल्यू क्या आई है प्लस माइनस थर्टीन। अच्छा हमने टी माना क्या था, हमारा जो मेन क्वेश्चन था क्या था, हमें किसकी मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी थी, four plus x square plus under root, sorry under root लगा हुआ नाइन प्लस वाई स्क्वायर, इसकी मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी थी और हमने इसको क्या माना था, टी माना था, ठीक है, ये आप जानते हैं। अच्छा यहाँ पे देखिए, यहाँ पर टी की दो वैल्यू है प्लस माइनस थर्टीन, तो इसमें से कोई एक वैल्यू होगी, कैसे होगी देखिए यहाँ पर, यहाँ पर फोर प्लस एक्स स्क्वायर क्या है अंडर रूट के अंदर है, यहाँ पर भी नाइन प्लस वाई स्क्वायर क्या है अंडर रूट के अंदर है, तो अंडर रूट के अंदर जो भी वैल्यू रहती है वो क्या होती है ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो रहता है, ठीक है। तो ये भी पॉजिटिव टर्म है, ये भी पॉजिटिव टर्म है और बीच में सम है, तो यहाँ पर टी की जो भी वैल्यू होगी वो क्या होगी पॉजिटिव होगी, यानी कि टी की जो वैल्यू हम लेंगे थर्टीन लेंगे, ना कि हम यहाँ पर निगेटिव लेंगे, ठीक है। तो दो वैल्यू में से केवल एक वैल्यू हमारी क्या रहेगी थर्टीन, तो हमारे पास टी की वैल्यू क्या आई थर्टीन। तो हमारा टी क्या था, हमारा टी जो था ये था, इसको हमने टी माना था, तो इस टी की जगह हम क्या लिखेंगे four plus x square under root और under root nine plus y square equal to thirteen, तो ये इसकी मिनिमम वैल्यू है थर्टीन, ठीक है। अच्छा यहाँ पर देखिए थर्टीन जो है, यहाँ पर हमारा जो चौची क्रॉस इनक्वालिटी है, मैं आपको बता दूं चौची क्रॉस इनक्वालिटी हमारा क्या था a one square plus A two square plus dash dash A N square, ठीक है। फिर क्या था, B one square plus B two square plus dash dash B N square greater than और इक्वल टू क्या है, A one B one plus A two B two plus dash dash A N B N का होल स्क्वायर। यही था चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी। तो हमारा जो ये इक्वल टू थर्टीन आया है, इसका मतलब यहाँ पर एक्स और वाई की कोई वैल्यू होगी तभी तो यहाँ पर सॉल्व करने पर थर्टीन आया है। तो यहाँ पर देखिए एक्स और वाई की वैल्यू हमें कैसे मिलेगी, यहाँ पर और इक्वल टू हमने लगाया, दो साइन था ग्रेटर देन और इक्वल टू, तो इक्वलिटी कब होल्ड करती है चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी में, जब हमारा A one upon B one equal to A two upon B two equal to dash dash A N upon B N, इस तरीके से होता है। तब आपस में जब ये बराबर होते हैं, यहाँ पर जब ए वन और बी वन की कोई वैल्यू होगी, इस तरह से ए टू बी टू कोई वैल्यू होगी और दोनों बराबर होता है, तो यहाँ पर चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी इसी कंडीशन में होल्ड करता है। मतलब कि इक्वालिटी कब होल्ड करता है, जब A one upon B one हो, A two upon B two हो equal to dash dash A N upon B N हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको एक्स और वाई की वैल्यू भी दिखा देती हूँ। तो हमारा जो क्वेश्चन था हमारा क्या था, यहाँ पर हमने चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी किसमें यूज किया था, मैं आपको बता दूं, जो मैं जहाँ पर जिस किसमें हमने यूज़ किया था वो मैं दिखा दूं आपको, हम कहाँ पर थे मैं दिखा दूं। जब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे तो चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी देखिए हमें हमने इसमें यूज किया है, ये जो ब्रैकेट के अंदर, ये अंडर रूट के अंदर जो है ना, ये ये टर्म इसमें यूज़ किया था ना, तो इसी में देखिए मैं एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करती हूँ, ठीक है ना। यहाँ देखिए मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ठीक है। चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी हमने जो लगाया है वो हमने इसमें लगाया था फोर प्लस एक्स स्क्वायर, फिर क्या था नाइन प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है। अच्छा मैंने आपको ये भी बताया था कि फोर स्क्वायर को मैंने क्या लिखा था, टू का स्क्वायर प्लस एक्स, तो ये तो एक्स स्क्वायर ऑलरेडी है, फिर नाइन को क्या लिखा था, थ्री का स्क्वायर, और ये है वाई स्क्वायर, ठीक है। तो मैंने आपको ये बताया था कि ये हमारा ए वन का वैल्यू है, ये ए टू का वैल्यू है, ये बी वन का वैल्यू है, ये बी टू का वैल्यू है। तो चौथे स्क्वायर इनइक्वालिटी कैसे होल्ड करेगा, देखिए पहले ए वन की वैल्यू मैंने ये भी लिख दिया था, ए टू की वैल्यू क्या है, एक्स है, ठीक है। बी वन की वैल्यू क्या है यहाँ पर थ्री है, बी टू की वैल्यू क्या है वाई। आप ऊपर देखिएगा मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है। तो चौथे स्क्वायर इनइक्वालिटी का बोलता है, यहाँ पे हमारा केवल दो ही टर्म है, तो A one upon B one equal to B one upon B two. तो ए वन हमारा क्या है टू, बी वन हमारा क्या है, बी वन हमारा क्या है थ्री, बी वन और क्या है यहाँ पर ये, सॉरी यहाँ पर देखिए ए वन है, ए ये ए टू, ए टू है, सॉरी यहाँ पर ए टू है। तो ए टू की वैल्यू क्या है एक्स है और बी टू की वैल्यू क्या है वाई। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास ये आया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको बता दूं ये क्या है हमारा two upon three equal to x upon y है, ठीक है। तो एक्स और वाई की वैल्यू मैं फाइंड करती हूँ, तो इसको जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो, ये थ्री और एक्स थ्री एक्स हो जाएगा और टू वाई से टू हो जाएगा तो टू वाई हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी टू वाई, और ये जो थ्री है इधर जाएगा तो इसके डिवाइड में चला जाएगा। तो ये एक्स की वैल्यू आई है और गिवन क्या दिया हुआ था x plus y equal to twelve. तो अब यहाँ पे वैल्यू रखेंगे तो देखिए एक्स की वैल्यू क्या है यहाँ पर टू वाई, यहाँ पर रखिए टू वाई अपॉन थ्री और ये क्या है आपका वाई इक्वल टू ट्वेल्व। तो अब इसका एलसीएम लेते हैं तो एलसीएम क्या आएगा, थ्री आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा two y plus three y equal to twelve. तो two y plus three y क्या हो जाएगा, five y upon three equal to twelve. तो फाइव वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये थ्री इधर जाएगा तो थ्री टू या सिक्स, थ्री वन या थ्री, तो वाई की वैल्यू क्या होगी थर्टी सिक्स, और ये फाइव इधर जाएगा तो इसके डिवाइड में चला जाएगा। तो वाई की वैल्यू इतनी आई, तो एक्स की वैल्यू कैसे आएगी, हम यहाँ पर वाई की वैल्यू रखेंगे। तो एक्स क्या है हमारा टू वाई अपॉन थ्री है, तो ये हो जाएगा टू इंटू वाई की टू, और ये क्या है थ्री है, तो टू अपॉन थ्री लिखिए, वाई की वैल्यू कितनी है थर्टी सिक्स अपॉन फाइव, तो देखिए कैंसिल हो जाएगा three one three, three two six, तो twenty four, two twelve twenty four upon five. तो देखिए एक्स की वैल्यू ये आई है, ठीक है। मैं इसको अच्छे से यहाँ पर लिख दूँ, यहाँ पर मैं पेज ऊपर करती हूँ। देखिए हमारा एक्स का वैल्यू क्या आया है, हमारे पास एक्स का वैल्यू आया है ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव और वाई की वैल्यू आई है थर्टी सिक्स अपॉन फाइव, ठीक है। तो ये एक्स और वाई की मिनिमम वैल्यू है जिसकी वजह से हमारा क्वेश्चन क्या था, हमारा क्वेश्चन था under root four plus x square plus under root क्या है नाइन प्लस वाई स्क्वायर, यही क्वेश्चन था। इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी है, ये थर्टीन आई है। तो थर्टीन आने का क्या मतलब है, यहाँ पर एक्स की और वाई की कोई मिनिमम वैल्यू होगी, यहाँ पर रखने पर तभी तो थर्टीन आया है। तो हमने चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी से आपको ये, अ, मतलब कि दिखा दिया कि ये किसके इसकी मिनिमम वैल्यू क्या है, थर्टीन आई है। अब यहाँ पे मैं आपको चेक, अ, और चाची स्क्वायर इनइक्वालिटी कब इक्वालिटी होल्ड करता है, उस, उस वहाँ पर A one upon B one equal to A two upon B two, वहाँ पर मैंने वैल्यू रखा तो यहाँ से देखिए आपको एक्स और वाई की वैल्यू मिली, ठीक है। अब एक्स और वाई की वैल्यू जब आप यहाँ पे पुट करेंगे ना इसमें यहाँ पर, तो आप देखेंगे कि इसकी मिनिमम वैल्यू थर्टीन आएगी। मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए अंडर रूट क्या है फोर प्लस और एक्स की वैल्यू क्या है आपकी ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव का होल स्क्वायर प्लस ये क्या है under root nine plus y की वैल्यू क्या है यहाँ पर देखिए थर्टी सिक्स अपॉन फाइव का होल स्क्वायर। तो मैं ऑलरेडी जो है सब कैलकुलेटर से जो है मैंने इसको, अ, पूरा कर, करके चेक करके देख लिया। मैं यहाँ पे डायरेक्ट आपको वैल्यू रख के दिखा देती हूँ, ठीक है। ये देखिए ये कर दिया है, ये हो गया अंडर रूट फोर प्लस, अब देखिए ट्वेंटी फोर का जो स्क्वायर है वो हमारा यहाँ पर आया है five hundred seventy six upon twenty five plus under root nine plus और थर्टी सिक्स का स्क्वायर क्या होगा यहाँ पर one two nine six upon five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होगा, ठीक है। अब इसका अंदर का जो अब एलसीएम लेंगे तो ये एलसीएम लेने पर आपका आएगा six hundred seventy six upon twenty five plus under root, इसका जब आप एलसीएम लेंगे तो ये आपका आएगा one five two one upon twenty five, ठीक है। ये आया हमारे पास, पेज हम ऊपर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो सिक्स हंड्रेड यहाँ पे सब पर अंडर रूट लगा हुआ है ना, तो चलिए अंडर रूट लिखते हैं। सिक्स सेवेंटी सिक्स जो होता है ये आपका होता है twenty six into twenty six, दो बार इंटू करेंगे तो सिक्स सेवेंटी सिक्स आएगा और ट्वेंटी फाइव जो है five into five plus under root यहाँ पर वन फाइव टू वन जो है ये जो है आपका thirty nine into thirty nine, इसको दो बार इंटू करेंगे तो वन फाइव टू वन आपका आएगा, ठीक है। और ट्वेंटी फाइव क्या है फाइव इंटू फाइव, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरा दोनों स्क्वायर रूट के अंदर है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, तो यहाँ पेयर भी बनना है तो ट्वेंटी सिक्स बाहर आ जाएगा अपॉन, और यहाँ पर भी पेयर बना है तो फाइव बाहर आ जाएगा प्लस यहाँ पर भी देखिए स्क्वायर रूट के अंदर है और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में पेयर बनना है तो यहाँ से थर्टी नाइन बाहर आ जाएगा और यहाँ से फाइव बाहर आ जाएगा। तो देखिए जब आप इनका एलसीएम लेंगे तो ये आएगा सिक्सटी फाइव अपॉन फाइव और कैंसिल करेंगे तो ये आएगा थर्टीन।
तो यहाँ पर इक्वालिटी होल्ड कर रही है किस पर, हमारा जब एक्स और वाई का वैल्यू ये आया है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा मेन क्वेश्चन था उसमें हमें मिनिमम वैल्यू निकालनी थी, तो मिनिमम वैल्यू क्या आई है 13, यही इसका आंसर है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है।